इस वीडियो में हम Taste करने वाले अमूल के बटर कुकीज़ विद जीरा। तो इस तरह से जो आपको इसकी पैकिंग देखने मिलती है, इस तरह से आपको कुकीज़ के इलस्ट्रेशन यहाँ पे देखने मिल जाएंगे। Made with Amul butter, no vegetable oil, जो कि अच्छी बात है। नेट कंटेंट की बात करें तो यहाँ पे आपको जो है इसका नेट कंटेंट देखने मिल जाएगा। 50 ग्राम प्राइसिंग है इसकी 20 रुपीज़, तो रीजनेबल प्राइसिंग यहाँ पे मुझे देखने मिलती है। इंग्रीडियंट्स की बात करें तो यहाँ पे आपको इसके इंग्रीडियंट्स देखने मिलेंगे। रिफाइंड व्हीट फ्लावर यानी कि मैदा यूज किया गया इसके अंदर। बटर है 24%, sugar, milk solid, starch, common salt, cumin है 1% यानी कि हमारा जो जीरा है वो, लिक्विड ग्लूकोज है, रेजिंग एजेंट है, एंटीऑक्सीडेंट है, contains added flavour of cumin, तो क्यूमिन का आर्टिफिशियल फ्लेवर भी यहाँ पे इन्होंने ऐड किया है। यहाँ पे इसके न्यूट्रिशन फैक्ट्स है एज पर 100 ग्राम, इसका नेट कंटेंट है 50 ग्राम, तो आपको एज पर 50 ग्राम इसके न्यूट्रिशन फैक्ट्स कैलकुलेट करने हैं अगर आप ये पूरा पैक एक बार में कंज्यूम कर रहे हो तो। फिर जो बात करते हैं इसकी manufacturing date and best before की, तो यहाँ पे इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट है एंड बेस्ट बिफोर जो इसकी 6 मंथ्स है from date of manufacturing, cool and dry place में रखना है, avoid from direct sunlight. Manufacturer की बात करें तो आपको अगर पता करना है कि आपके परचेस की पैक की मैन्युफैक्चरिंग कहाँ पे हुई है, तो आपको जो है first two characters of batch number देखनी है। तो यहाँ पे फर्स्ट टू कैरेक्टर्स है you and B, तो आपको यहाँ पे ढूंढना है you and B bracket में जो मेंशन होगा। तो यहाँ पे के जी है, यहाँ पे के आई है, और ये रहा हमारा यहाँ पे, यस ये रहा यू बी। तो स्यूमुल डेयरी सूरत गुजरात में इसकी मैन्युफैक्चरिंग हुई है। ये मैन्युफैक्चरर का लाइसेंस नंबर है और ये आप देख सकते हो। क्वेश्चन क्वेरीज होंगी तो आप अमूल को इस एड्रेस पे कांटेक्ट कर सकते हो, इस मेल आईडी पे कांटेक्ट कर सकते हो, इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो। तो चलिए अब इसे जो है ओपन कर लेते हैं और Taste करते हैं। आपके थोड़ी, आपको जो है थोड़ी बहुत पटाखों की आवाज़ आएगी क्योंकि अभी जो है दिवाली का टाइम चल रहा है। तो ये आप देख सकते हो marketed by Gujarat cooperative milk, क्योंकि इनका ये प्रोडक्ट है तो उनका एड्रेस भी यहाँ पे दिया गया है। ओपन कर लेते हैं और Taste करते हैं। मैंने इससे पहले भी जो अमूल के बटर कुकीज़, बटर बिस्किट जो है ट्राई किया और उनकी Taste मुझे एकदम अच्छी लगी थी, तो इसलिए मैंने चाहा कि चलो इसे भी Taste कर लेते हैं, ये Taste में कैसे देखते हैं विद जीरा, इसका कॉम्बिनेशन कैसा देखने मिलता है वो हम इस वीडियो में देखेंगे। तो इस तरह से जो है हमें ये बिस्किट जो है, कुकीज़ जो है देखने मिलती है अमूल की जीरा बटर कुकीज़। तो इसमें से मैं इसे Taste कर लेता हूँ और आपको बता दूँ एग्जैक्टली Taste कैसी है। तो इसके अंदर जो है जीरा होगा, करता हूँ Taste. तो बहुत अच्छी Taste है विद जीरा। तो ये जो बिस्किट्स है चाय के साथ यानी कि टी के साथ, टी एंड कॉफ़ी के साथ बहुत अच्छे लगेंगे। मिल्क के साथ अच्छा नहीं लगेंगे क्योंकि यहाँ पे जीरा ऐड किया हुआ है। तो अभी भी जो है मेरे इनके फेवरेट जो है, जो विद बटर वाले इनके बिस्किट्स आते हैं, बटर एंड चॉकलेट फ्लेवर, वो ज़्यादा, उनकी ज़्यादा टेस्ट मुझे इनसे ज़्यादा अच्छी लगती है क्योंकि मुझे जो इनको दूध के साथ कंज्यूम करना ज़्यादा अच्छा लगता है। तो जीरा फ्लेवर की भी जो टेस्ट अच्छी है, आप इसे ड्राई भी खा सकते हो या फिर कॉफ़ी एंड टी के साथ खा सकते हो। बस जीरा जीरे के बिस्किट जो आप दूध के साथ नहीं खा सकते, इसलिए मुझे इनकी टेस्ट उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं लगी। बट आप डेफिनेटली इसे ट्राई कर सकते हो। अगर आपको जीरा फ्लेवर बिस्किट्स पसंद है तो डेफिनेटली इसकी टेस्ट आपको पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर सकते हो, चैनल को यहाँ पे नीचे रेड बटन पर सब्सक्राइब कर सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में।